Good evening everyone, welcome back to your channel ace English. मेरा नाम है उदिशा और आप लोगों की सीरीज जो चल रही है स्पोकन english की, इस चैनल पर डेली शाम सात बजे आपको क्लास मिलती है स्पोकन english के लिए, जिसमें हम बहुत सारे interesting topics, grammar, vocabulary, situational phrases, sentences, idioms सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। आज उसकी है क्लास नंबर इलेवन। कल की क्लास में मैंने आपको बिल्कुल साधारण और सामान्य किस्म के हिंदी वर्ड्स को english में क्या बोलते हैं ये सिखाया था, लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ स्पेसिफिक टाइप ऑफ वर्ड्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं आज का टॉपिक क्या है दोस्तों। The topic is adjective. Adjective सबसे पहले होता क्या है, किस चिड़िया का नाम है मैम ये? देखो, मुझे उम्मीद है कि मेरे ज्यादातर स्टूडेंट्स को तो पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है सबसे पहले उन्हें बताते हैं। So words used to describe a noun or a pronoun are called adjectives. ठीक है, क्या समझ में आया? नाउन और प्रोनाउन की जो विशेषता बताते हैं शब्द, उन्हें हम adjectives कहते हैं। अब नाउन प्रोनाउन के अंदर क्या आता है? देखो, प्रोनाउन तो तुम्हें पता है, he, she, it, they, we, us, one, whatever, इस तरीके के वर्ड्स प्रोनाउन है। लेकिन नाउन में क्या क्या आ सकता है भाई? नेम्स आते हैं नाउन में, जैसे कि नेम्स ऑफ पीपल, लोगों के नाम आ सकते हैं, प्लेस का नाम आ सकता है, एनिमल का नाम आ सकता है, किसी वस्तु यानी थिंग का नाम आ सकता है, एंड कोई इमोशन का नाम ले लो, किसी पर्टिकुलर आइडिया, बिलीफ, कॉन्सेप्ट का नाम ले लो, जैसे इक्वालिटी, जस्टिस, नॉलेज, ये सब कॉन्सेप्ट्स हैं देखो, जिनको अब आज की डेट में हमारे जीवन का हिस्सा बनाया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों इन सारी चीजों को डिस्क्राइब करने के लिए जो वर्ड्स हम यूज करते हैं उन्हीं को हम adjective कहते हैं। ये जो मैं लिख रही हूँ ये धीरे-धीरे मैं डिलीट करती रहूंगी, वरना मुझे कैमरा ऑफ करना पड़ेगा, जो मैं चाहती नहीं हूँ। तो सबसे पहले देखो, अगर मैंने कहा कि अमन इज इंटेलिजेंट, तो यहां पर अमन के बारे में हमको क्या पता चला, अमन की क्या क्वालिटी है कि वो बुद्धिमान है, तो अमन के लिए इंटेलिजेंट adjective हो गया। अगर मैंने कहा ब्रेव बॉय इज फाइटिंग, बहादुर लड़का लड़ रहा है, तो लड़का की क्या क्वालिटी हो गई कि वो ब्रेव है। Shimla is a beautiful place, Shimla एक खूबसूरत जगह है, तो कैसी जगह है, ब्यूटीफुल जगह है। तो जब इस प्रकार से आप वर्ड्स यूज करते हैं, इन्हीं वर्ड्स को हम लोग adjective कहते हैं। अब ज्यादा जरूरी ये समझना है दोस्तों कि adjective काम क्या-क्या करता है। देखो, सबसे पहली चीज, adjective की मदद से हम लोग अपने ओपिनियंस बता सकते हैं।
ठीक है। ओपिनियंस कैसे बताए जाते हैं? जैसे तुमने कोई मूवी देखी और मैंने भी वही मूवी देखी, अब तुमने कहा कि मैम ये तो बड़ी बोरिंग मूवी है, तो तुम्हारा ओपिनियन क्या हुआ? बोरिंग हो गया, ठीक है। मैंने कहा अरे this is a very interesting movie, यानी कि मेरे हिसाब से वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग मूवी है, दिलचस्प मूवी है, करेक्ट। अगर मैं यहीं पर बोलती हूँ, मान लो मैंने एक गाय को देखा, मैंने कहा कितनी खूबसूरत गाय है, मैंने अपना ओपिनियन दिया कि ये तो ब्यूटीफुल है, तुमने कहा नहीं ब्यूटीफुल नहीं है, क्यूट है मैम, तो ये तुम्हारा ओपिनियन हो गया। तो तुम्हारे जितने भी जजमेंट और ओपिनियंस होते हैं इन्हीं को हम दिखाते हैं adjective की मदद से। तो सबसे पहले ओ लिखो यानी ओपिनियन। उसके बाद आप देखिए एस फॉर साइज लिखो। देखो जब हम बात करते हैं कि ये बॉटल बहुत बड़ी है, ये स्टूडियो बहुत बड़ा है, ये तुम्हारे दांत बहुत छोटे हैं, ऐसे हम लोग चीज़ों के साइज के बारे में बात करते हैं। सो, अगर हम वर्ड्स यूज करते हैं लार्ज, इनॉर्मस, स्मॉल, टाइनी, ऐसे वर्ड्स को अगर हम यूज करते हैं तब हम इसे कहते हैं adjective, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं क्वालिटी ही बता रहा है। सिमिलरली बेटा कई बार हम लोग यूज करते हैं टेम्परेचर को। टेम्परेचर क्या होता है भाई? अब जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि जी ये कॉफी है, कैसी कॉफी है? कोल्ड कॉफी है। एग्जाम्पल दे रही हूँ, कॉफी है नहीं तो मेरा हाथ है, but I hope you understand. तो कभी-कभी हम चीज़ों को उनके टेम्परेचर के हिसाब से भी डिस्क्राइब करते हैं। जैसे हम कहते हैं यार Shimla is a very cold place, तो शिमला कैसी जगह है? ठंडी जगह है। So cold, hot, mild, moderate, इस तरीके के शब्द चीज़ों का, स्थान का टेम्परेचर बताने में मदद करते हैं और टेम्परेचर भी कहीं ना कहीं क्वालिटी का काम करता है। ऐसे ही एज को ले लीजिए, कभी हम कहते हैं कि कोई बहुत यंग है, कभी हम कहते हैं कि कोई बहुत ओल्ड है, कभी हम कहते हैं जी कोई मिडिल एज्ड है। जब हम अधेड़ की बात करते हैं तो मिडिल एज्ड शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह के जो हमारे वर्ड्स होते हैं जो किसी चीज़ की या किसी इंसान की उम्र की तरफ इशारा करके डिस्क्राइब करते हैं, वो भी हम adjective में रख सकते हैं। बेटा अगर यहीं पर मैं कोई थिंग की बात करूं, अगर मैं बोलूं कि ये बिल्डिंग नई है, तो उस बिल्डिंग की एज क्या हो गई? न्यू बिल्डिंग उसकी एज हो गई। अगर उसी चीज को मैं बोलूं ये तो एक ओल्ड बिल्डिंग है, तो उसकी क्या उम्र हो गई जी? वो ओल्ड उसकी एज हो गई। तो यहाँ पर हमने कुछ वर्ड्स देखे जो एज की तरफ इशारा करते हैं। फिर आता है एस एच से शेप। शेप का क्या मतलब हो गया दोस्तों? जब आप बात करते हैं किसी भी चीज के आकार के बारे में कि अच्छा अरे वो जो तुम्हारी गोल वाली मेज है वो बहुत अच्छी है, तो गोल मेज को आप क्या कह सकते हैं? या तो आप कहते हैं राउंड, या तो आप कहते हैं सर्कुलर।
है ना। अगर मान लो मैंने कहा कि यार तुम्हारे घर में वो जो तिकोनी दीवार घड़ी है, तिकोनी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ट्रायंगुलर कहते हैं। Triangular clock is beautiful, right. Generally हम कहते हैं कि, अ, square clocks are very beautiful, है ना। तो जब भी आप किसी चीज के शेप की तरफ इशारा करते हो वो शब्द भी ज्यादातर adjective होते हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें कलर, तुम्हारी नीली शर्ट बड़ी महँगी है, तुम्हारी कौन सी शर्ट महँगी है? The blue shirt, blue, yellow, white, जो ऐसे रंगों की तरफ हम इशारा करते हैं। The crimson sky stole my heart, यहाँ पर आप कह रहे हैं कि वो जो, जो सूर्यास्त के टाइम या सूर्योदय के टाइम एक ऑरेंज सा कलर होता है आसमान का, उसे हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं क्रिम्सन। तो कैसे आकाश ने मेरा मन मोह लिया? क्रिम्सन स्काई ने। तो यहाँ पर आप कलर से इशारा कर रहे हैं स्काई की तरफ। तो इस तरीके से जब रंगों से हम किसी चीज को डिस्क्राइब करते हैं तो भाई रंग भी वहां पर adjective बन जाएंगे, है ना। ऐसे ही बात करते हैं ओरिजिन की। अब देखो मेरी सबसे बेहतरीन क्वालिटी क्या है कि मैं इंडियन हूं। She is an Indian girl, right. We all like Italian food, हम सबको इटालियन खाना पसंद है। We all like Chinese food, हम सबको चाइनीज खाना पसंद है, बट सबसे बेहतरीन खाना भी इंडियन होता है जहां तक मेरा विश्वास है। तो इस तरह से जब आप बात करते हैं किसी भी जगह के बारे में, किसी भी वस्तु के बारे में, उसके ओरिजिन के हिसाब से, तब हम यूज करते हैं अपने adjectives को कुछ इस तरह से, Indian, American, Chinese etcetera, right. अब देखो अगर तुमसे कोई पूछे कि सबसे बेहतरीन गाड़ियां कहाँ की होती हैं तो तुम कहोगे German cars are the best, है ना। जर्मन कार्स जो हैं वो बड़ी अच्छी मानी जाती हैं, बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स वहां से हैं। तो अभी तक तुमने देखा opinion, size, temperature, age, shape, colour, origin. Next लिख लीजिए मटीरियल। मटीरियल क्या होता है भाई? मटीरियल से मैम आप किसी चीज की क्वालिटी कैसे बता देंगी? तो अरे क्वालिटी क्यों नहीं बता सकते? This is a linen sari, इसका क्या, अ, मटीरियल है? लिनन की है ये साड़ी। तो यहां पर आपने लिख दिया the linen sari is expensive और the linen sari is beautiful और अगली और जो भी कुछ। सो क्वालिटी तो पता चली ना, क्या क्वालिटी है साड़ी की, सबसे पहली कि वो लिनन की है। इसी तरह से cotton dresses are very suitable for summer. गर्मियों के लिए कैसे कपड़े सूटेबल होते हैं? कॉटन वाले, जो कॉटन के बने होते हैं। ठीक इसी तरीके से plastic jewellery is very cheap. Plastic की ज्वेलरी कोई थोड़ी पहनता है, सोना चांदी एटसेट्रा की पहनते हैं, करेक्ट। इवन और भी कुछ मेटल्स होते हैं जो पहने जाते हैं, लेकिन प्लास्टिक की कोई नहीं पहनता, लेकिन प्लास्टिक भी है तो मटेरियल ही ना दोस्त। तो इसी तरह से गोल्ड है, सिल्वर है, स्टील है, एल्यूमिनियम है, जो भी चीजें हैं वो आपके मटेरियल की तरफ इशारा करती हैं और उस वक्त पर एक नाउन की कहीं ना कहीं क्वालिटी बता रही होती हैं। जो लास्ट वाला है ये आप ध्यान से सुनना बेटा, तुमने कई बार सुना होगा, मेरे पास एक वॉकिंग स्टिक है। अब जब मैंने कहा वॉकिंग स्टिक, स्टिक क्या है? ये तो नाउन है, ये किसी वस्तु का नाम है, छड़ी को कहते हैं स्टिक। लेकिन इसका क्या पर्पस है? ये वॉकिंग के काम आती है, यानी इसको पकड़ करके हम चलते हैं। ठीक इसी तरह से अगर हम ये कहते हैं कि आ, मेरे पास एक रेसिंग कार है, मेरे पास कौन सी कार है? एक ऐसी गाड़ी जिसका पर्पस क्या है? रेसिंग है। ठीक इसी तरीके से हम कह सकते हैं आ, मेरे पास तो एक हंटिंग डॉग है। हंटिंग डॉग कौन से डॉग्स होते हैं? जो शिकार करते हैं, शिकारी कुत्ते। तो यहाँ पर हंटिंग उसका पर्पस है। तो जब एक वर्ड आपको आईएनजी रूप में एक नाउन का पर्पस बता रहा है कि इसका काम क्या है, वो भी adjective की तरह यूज हो सकता है। आगे बढ़ते हैं गाइज और देखते हैं यहाँ पर हमारे लिए एक बहुत जरूरी बात। अब इसमें भी एक चीज और बता सकती हूँ मैं तुम लोगों को, लेकिन वो तुम्हें मैं किसी और क्लास में बताऊंगी डिटेल में। लेकिन अभी के केस में जैसे हम तुमसे कहते हैं बेटा अपने आप को डिस्क्राइब करो, तो तुम लोग क्या कहते हो जी, I am a good person, I am a nice person, I am a hard working person. अच्छी चीज है, कोई शिकायत नहीं कर रही हूँ मैं। लेकिन ये घिसी पिटी adjectives अब यूज करना बंद कर देते हैं। इसकी जगह आज हम डिस्कस करेंगे कुछ नए adjectives जो कि आप सीखिए अपने लिए, अपने अच्छे दोस्तों के लिए, जिन लोगों को आप पसंद करते हैं उनके लिए Positive और जिनको आप नहीं पसंद करते हैं उनके लिए negative adjectives में आपको मैं इस क्लास में सिखाने वाली हूँ। तो अब जल्दी से बढ़ते हैं और एक मिनट मुझे अब कैमरा बंद करना पड़ेगा वरना हमारा कंटेंट छुप जाएगा, ठीक है। अरे दिस इज, पहले ही मुझे स्क्रीन पे टाइपो दिख रहा है तो इसको ठीक कर लेते हैं। एक्चुअली यहाँ पर लिखा नेगेटिव है बट मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Positive, ठीक है। तो आई विल कलर दिस, ठीक है, ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं हो। फटाफट से लिख लीजिए यहाँ पर positive adjectives. और सबसे पहले देखते हैं, नहीं अभी तो नहीं छुप रहा है तो मैं कैमरा ऑफ नहीं करूंगी। Tolerant, someone that accepts other people's opinion. देखो कुछ लोग होते हैं भाई तुरंत लड़ने भिड़ने लगते हैं, नहीं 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 तुमने कैसे कहा लाल रंग खराब है, तुमने कैसे कहा करेला खराब सब्जी है।
ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो दूसरों की भी बातें सुन लेता है, कहते ठीक है यार, तुम्हारे लिए लाल रंग अच्छा है, मेरे लिए काला अच्छा है, दैट्स ओके, राइट। दोनों लोगों का चलने दो ना, लड़ना क्यों है। तो अगर आप एक ऐसे इंसान हैं जो दूसरे लोगों की भी राय, ओपिनियन को स्वीकार कर लेते हैं, तो आप कह सकते हैं I am a very tolerant person, यानी मैं सबकी बातों को सुनता हूँ, एक्सेप्ट करता हूँ, एटसेट्रा। कैसे यूज कर सकते हैं? Even if they had different religions, they remained really tolerant of each other's traditions. यानी कि अलग-अलग धर्म हो सकता है और हम एक दूसरे के ट्रेडिशन को, रीति रिवाज को टॉलरेट कर सकते हैं। कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है, तो दैट्स ओके। ये नहीं कह सकते कि जो मैं कर रही हूँ वही तुम भी करो, ऐसे तो अच्छा देश बन ही नहीं सकता है ना। आगे देखते हैं, पेशेंट, ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटी है। सब्र होना चाहिए एक इंसान में, थोड़ा सुकून होना चाहिए हर चीज के लिए। अरे मैंने दो घंटे मेहनत कर ली, मुझे तीसरे घंटे में नौकरी नहीं मिली, ऐसा थोड़ी होता है बच्चों। तो आप लोगों को भी पेशेंट होना चाहिए। अब देखो, एक पेशेंट होता है जिसका मतलब होता है मरीज, वो नाउन होता है, ये वाला पेशेंट adjective है। तो अगर तुम्हें लगता है कि कोई इंसान है जो बड़ा स्व-, शांत स्वभाव का है, सब्र कर लेता है, someone that can confront difficulties, यानी कि परेशानी भी आई तो ये नहीं कि रोने लगे, टूट गए, बिखर गए, नहीं जी, ये सब नहीं करना है। हम सब्र है हमारे अंदर, अभी परेशानी आई है, दस दिन बाद अच्छाई भी आ जाएगी। तो यहाँ पर आप इस तरीके से यूज करिए, he is really patient, it took him two hours to drive here in traffic and he didn't complain once. यानी बड़ा ही मतलब सुलझा हुआ शांत इंसान है, दो घंटे ट्रैफिक उसको लगा यहाँ आने में, बट एक भी बार उसने शिकायत नहीं की। अच्छी क्वालिटी है ना। नेक्स्ट बताओ कि जी मैं तो बड़ा जेनरस हूँ। जेनरस प्रोनाउंसिएशन सुनो, someone that gives and shares freely. कुछ लोग होते हैं जो कमाते हैं तो अपने घर भरने में लग जाते हैं, कुछ लोग होते हैं कहते हैं यार मेरे पास है सबके पास होना चाहिए, एवरीबडी शुड एंजॉय। ऐसे लोगों को कहते हैं जेनरस, जो सबके साथ मिल बांट के एंजॉय करना जानते हैं। अगर आप ऐसे हैं तो आप अपने आप को जेनरस बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए, my grandma is so generous, she sends me a care package every few weeks. Grandma तो सबकी जेनरस होती है मुझे लगता है। मतलब अगर मैं बात करूं अपनी वाली की तो मतलब angel, you can call her angel, मतलब उनकी थाली का खाना मैं ले लेती थी, उनको रात को दो बजे पानी लाने के लिए भेज देती थी, उनका सारा सामान मैं तोड़ फोड़ देती थी, कभी शिकायत नहीं की उन्होंने। छोटी थी मैं, बड़े होने के बाद नहीं करती थी, but I am just saying कि बहुत बड़ा दिल होता है ग्रैंड पेरेंट्स का ना। नेक्स्ट देखो जी, अच्छा अब ये थोड़ा सा छुप रहा है बच्चे तो मुझे ये कैमरा बंद करना पड़ेगा। अगला वर्ड हमारे सामने आ चुका है कंसिडरेट। कंसिडरेट का मतलब क्या होता है? वो बंदा जो दूसरों की जरूरतों को भी समझता है, दूसरों की बातों को भी ख्याल में रखता है। अब कुछ लोग होते हैं वो कह देते हैं कि नहीं नहीं आज सबकी छुट्टी कर दो। अब भाई अगला बंदा है उसका क्लासेस लगी हुई हैं, आ, उसके स्टूडेंट्स इंतजार कर रहे हैं, वो कैसे छुट्टी पे चला जाएगा, है ना। तो सबके बारे में सोच करके फिर आप कोई प्लान करो ना। और हमेशा हमें एक दूसरे के बारे में सोचना चाहिए, सोच विचार करके ही प्लान करना चाहिए, आइडिया देना चाहिए एटसेट्रा, ठीक है। वन सेकेंड, माइक में कुछ डिस्टर्बेंस है। ओके ठीक है, हाँ जी। तो अब देखिए कंसिडरेट होना कितनी अच्छी बात है। प्रोनाउंसिएशन क्या है? कंसिडरेट। मैं सबके बारे में सोच के चलती हूँ। I am a considerate person. Sharon is really considerate. She always takes the time to offer support to younger colleagues. यानी शैरन जो है वो सबके बारे में सोचती है, सबकी परेशानियों को समझती है और जो उससे छोटे हैं उन लोगों को अपना सपोर्ट भी देती है, ऑफर करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कुछ और वर्ड्स, जैसे रिलायबल। आप लोग क्या कर सकते हैं, मेरे ऊपर डिपेंड कर सकते हैं, मुझ पर यकीन कर सकते हैं एटसेट्रा, है ना। तो आप क्या बोलेंगे कि Udisha Mam is reliable, someone that can be trusted, जिस पर आप विश्वास कर सकते हैं, जैसे आप खुद पे कर सकते हैं ना। तो आप बोलिए कि मैं अपने माता पिता का विश्वसनीय बच्चा हूँ, I am a reliable child. वो मेरे ऊपर विश्वास कर सकते हैं, मेरे ऊपर जिम्मेदारियां भी डाल सकते हैं। तो रिलायबल, ठीक है, रिलायबल मत पढ़ना इसको, ठीक है। चलो कैसे यूज करोगे? Lucas is completely reliable, he will take good care of you. अरे लूकस के ऊपर तो मैं बड़ा विश्वास कर सकती हूँ, तुम्हारा पूरा ख्याल रखेगा। इसी तरह से देखते हैं अपना नेक्स्ट वर्ड, रिस्पेक्टफुल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई छोटा है बड़ा है, कोई कौन से पद पर है, कोई कुछ करता है कि नहीं करता है, आप सबसे सम्मान से बात करिए भाई। देखिए आप और मैं ये नहीं डिसाइड करेंगे कि कौन सम्मान डिजर्व करता है कौन नहीं करता है। इंसान है, ऊपर वाले का बनाया है, सबको सम्मान देना चाहिए। तो यहाँ पर someone that shows consideration for other people's opinions and feelings, जो दूसरों की बातों का, राय का, फीलिंग्स का, भावनाओं का सम्मान करता है, तो उसे भी हम कह सकते हैं respectful. He is a very respectful child. ये बच्चा बड़ा प्यारा है, बहुत इज्जत करता है सबकी। तो यहाँ पर आपने देख लिए कुछ Positive अपने adjectives, लेकिन अब टाइम आ गया है कि मैं आपको थोड़े से नेगेटिव भी बता दूं, क्योंकि देखो भाई जीवन में नेगेटिव लोग भी होते हैं, कुछ लोगों को हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। तो हम क्या हुए, जब बर्दाश्त नहीं कर पाते तो हम हुए इंटॉलरेंट। तो पहले बोलिए I am intolerant towards liars, यानी मैं झूठों को बर्दाश्त नहीं कर पाती हूँ। तो यहाँ देखिए the opposite of tolerant is intolerant, someone that does not accept other people's opinion. हाँ तो भाई कुछ लोगों के ओपिनियन मैं नहीं स्वीकार कर सकती, जैसे अगर कोई झूठा है, कोई अ, चोरी करता है, तो मैं उसकी राय क्यों मानूंगी। I am intolerant towards liars. झूठे लोगों की तरफ मैं बिल्कुल भी टॉलरेंट नहीं हूं, बर्दाश्त नहीं करती हूं, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर, in the end he got fired because he is intolerant and racist, no one could stand him. अच्छा, कुछ लोग होते हैं जो अच्छे लोगों को भी बिल्कुल मौका नहीं देते, एक्सेप्टेंस नहीं देते, तो उनको तो भगा ही देना चाहिए। अगर आप बुरी चीज़ के लिए इंटॉलरेंट हो तो अच्छी बात है, पर अगर आप हर अच्छी चीज़ के लिए भी इंटॉलरेंट हो तब तो आपको निकाल ही दिया जाएगा ना, और रेसिज्म तो कितनी बुरी बात होती है। नेक्स्ट, सेल्फिश, सिर्फ अपना सोचने वाले लोग, खाली अपने बारे में सोच रहे हैं, हमारा अच्छा हो, हमारा अच्छा हो। तो अगर कोई तुम्हें लगता है जो सिर्फ अपना सोचता है तो उसको सीधे बोलो you are a very selfish person and I don't want to be in contact with you, यानी मैं तुम्हारे साथ कोई रिश्ते नहीं रखना चाहती। तो यहाँ पर देखो, he ate all the food that we had prepared for the children. That's so selfish यार, बच्चों के लिए खाना बनाया था और कोई बड़ा बैठ करके अगर सारा खा जाए तो उसको क्या बोलोगे आप? यही बोलोगे ना, you are so selfish, right everyone. Next देखते हैं, dishonest, the opposite of honest, someone that isn't fair. अगर कोई ऐसा है जो ईमानदार नहीं है तो उसको आप क्या कह सकते हैं कि वो बेईमान है, डिसऑनेस्ट है, जो झूठ बोलता है, अ, धोखा देता है, लोगों के साथ शायद स्कैम करता है, ऐसे लोगों को हम कह सकते हैं डिसऑनेस्ट, ठीक है। एग्जाम्पल देखो फटाक से, they didn't hire her because she lied on her CV. कुछ लोग अपने रेज्यूमे पे झूठ बोलते हैं, ज्यादातर लोग झूठ बोलते हैं, लेकिन कुछ लोगों का पकड़ा जाता है, फिर क्या होता है, उनको नहीं हायर किया जाता, यानी नौकरी नहीं दी जाती है क्योंकि वो झूठ बोलते हैं, ठीक है। जस्ट वन मिनट एवरीवन, आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट सूचना देनी है मुझे। हाँ जी, अच्छा एक सेकेंड, कैमरा बंद करना पड़ेगा मुझे क्योंकि अगला वर्ड है अनरिलायबल। देखो कुछ लोग होते हैं जिनको तुम किसी भी जिम्मेदारी नहीं, कोई भी जिम्मेदारी नहीं सौंप सकते क्योंकि तुम उन पे यकीन नहीं कर सकते। These people are highly unreliable, यानी कि तुम विश्वास नहीं कर सकते, अविश्वसनीय। He missed another deadline, he is too unreliable. तुमने किसी को काम दिया और बोला कि मुझे दो तारीख तक काम करके दे देना, और अगर उसने तुम्हें काम नहीं कर, पूरा करके दिया तो क्या तुम उसके बाद उस पर विश्वास कर पाओगे? तो जिस पे तुम विश्वास नहीं कर पाते उसको बोलते हैं unreliable. Next is jealous, someone that is possessive and cannot be happy when other people are happy. जब दूसरे लोग खुश होते हैं ना तो कुछ लोग ऐसा करते हैं कि वो कभी खुश नहीं होते, तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं जेलस। और ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए कि भाई, अम, इसके पास है मेरे पास नहीं है और इसके पास क्यों है एटसेट्रा। ये करने वाले लोगों की कभी तरक्की नहीं हो पाती। अगर तुम मेहनत करोगे तो तुम्हें सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो किसी से जलन करके, किसी से एनवी करके कोई फायदा नहीं है। अपने में खुश रहो, मेहनत करते रहो। आज जो किसी के भी पास है उससे बेहतरीन तुम्हारे पास होगा। जितने लोगों ने ये क्लास देखी है कमेंट सेक्शन में मुझे बताना अपने लिए कौन सी एक positive adjective यूज करोगे और कौन सी एक negative adjective यूज करोगे। अगर वीडियो पसंद आया तो पहले लाइक करो, फिर पेज को सब्सक्राइब कर लो, और हाँ ये याद रखो कि ये फ्री स्पोकन English क्लासेस तुम्हें डेली शाम सात बजे मिलती हैं, तो यहाँ पर तुम्हें टाइम से आना पड़ेगा। Also let me tell you कि आप लोगों का एक पेड बैच चल रहा है जिसमें एडमिशंस आज क्लोज होने वाले हैं। अगर अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया है तो आप अपना कोड वाई वन सिक्स नाइन यूज कर सकते हैं और ये बैच आपको सिर्फ सिक्स हंड्रेड एट्टी नाइन रुपीज़ में मिल रहा है। इसमें आपको थर्टी लाइव क्लासेस मिलती हैं और आपको मिलते हैं ट्वेंटी फाइव grammar के वीडियोस और साथ ही साथ आपको मिलते हैं मॉक टेस्ट। तो बेसिकली ये एक कंप्लीट पैकेज है उन लोगों के लिए जो अच्छी अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं। तो ये रहा आपका बैच, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बैच का नाम है speak easy two point O. I will see you in the batch and I will see you tomorrow with a fresh new class on uh, Ace English YouTube channel at 7 p.m. Don't forget to like the video and don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.